ऐसा कहते हैं कि हमारे हाथ में ही ब्रह्मा है, हाथ में ही विष्णु है और हाथ में ही महेश है। हमारे हाथ में ही सब कुछ है, यहाँ तक कि हमारा भविष्य भी हमारे हाथ में ही लिखा गया है। इसी के साथ नमस्कार, welcome to Astro Angira. आज का जो हमारा टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है बुध की उंगली से कैसे जाने कि आपको बिजनेस सूट है या सूट नहीं है, आपका बुध अच्छा है या अच्छा नहीं है, आपका आईक्यू लेवल कितना अच्छा है और बुध से रिलेटेड सारी चीज़ें आज हम उस चीज़ के बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली चीज़, ये जो हाथ होता है राइट हैंड, ये मेल्स का होता है और लेफ्ट हैंड फीमेल का होता है। जो ये सबसे छोटी उंगली है इसे हम बोलते हैं बुध की उंगली और ये चीज़ को बोलते हैं हम बुध का पर्वत। इसको बोलते हैं हम सूर्यदेव की उंगली। और फीमेल्स में भी ये सेम, ये बुध की उंगली, ये सूर्यदेव की उंगली और ये बुधदेव का पर्वत। अगर बुधदेव की उंगली एक्सट्रीम राइट हो जाए, फीमेल्स में एक्सट्रीम लेफ्ट हो जाए, तो हम ये बोलते हैं कि ऐसा व्यक्ति स्वतंत्र विचारों वाला होता है। ऐसे व्यक्ति को अपने कार्य में किसी की इंटरफेरेंस बिल्कुल भी पसंद नहीं होती। ऐसे व्यक्ति को अगर कोई व्यक्ति सलाह भी दे रहा है तो ये एक कान से सुनते हैं और दूसरे कान से निकाल देते हैं। ये अपनी ही दिल की करते हैं क्योंकि इन्हें लगता है कि जो भी मैं कर रहा हूँ वो मेरे फ्यूचर के लिए बेस्ट होगा। ये व्यक्ति अपने ही हिसाब से वेल डिफाइंड मैनर में अपना काम पसंद करते हैं। और अगर कोई भी इनके फैमिली मेंबर्स में भी अगर कोई व्यक्ति ऐसा करे कि इनके मैनर को चेंज कर दे या फिर ऐसे व्यक्ति के काम में इंटरफेरेंस करने लग जाए, तो ऐसे व्यक्ति को बिल्कुल भी वो चीज़ अच्छी नहीं लगती। ऐसे व्यक्ति बहुत ही जल्दी चिढ़ जाते हैं अगर आपने उनके कार्य में या उनकी लाइफ में इंटरफेरेंस करी। ऐसे व्यक्ति बहुत ही अलग सोचते हैं लोगों से और ऐसे व्यक्ति दूसरों को ये समझते हैं कि वो जो हमें ज्ञान दे रहा है वो ज़रूरी नहीं कि सही हो, वो ज़रूरी नहीं कि उनके वो जो चीज़ हमें बोल रहे हैं उस चीज़ को करने से हमारा काम बढ़े, या फिर वो चीज़ अगर हम करते हैं तो मुझे उस कार्य से कुछ फ़ायदा होगा। तो इसलिए ऐसे व्यक्ति कुछ ना कुछ शक भी करते हैं दूसरे व्यक्तियों पे, क्योंकि ये व्यक्ति अपनी लाइफ अपने हिसाब से ही जीना पसंद करते हैं। ऐसे व्यक्ति किसी भी लिहाज में किसी की इंटरफेरेंस बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। ऐसे व्यक्तियों का आईक्यू लेवल आमतौर पर साधारण लोगों जैसा ही होता है और ऐसे लोगों का जो पढ़ाई के लिहाज से बोलें तो वो पढ़ाई के लिहाज से भी बहुत अच्छा अपनी लाइफ में करते हैं। business के लिहाज से बोलें तो ऐसा व्यक्ति अकेला business ही करना पसंद करता है। अगर ऐसा व्यक्ति पार्टनरशिप में कर रहा है या अपने फादर के साथ भी कर रहा है तो ऐसा व्यक्ति उस चीज़ को पसंद नहीं करेगा। कुछ कुछ समय के बाद ऐसे व्यक्ति और ऐसे उसके फादर के बीच में लड़ाई चलती रहेगी। किसी के साथ भी पार्टनरशिप करेगा तो दोनों का तालमेल ही नहीं बन पाता, क्योंकि बुद्धदेव यहाँ अकेला अपनी सोच को बिल्कुल स्वतंत्र मानते हैं कि कोई भी मेरी चीज़ को ये मत बोले कि ये चीज़ तूने गलत करी है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता कि आप जो उन्होंने चीज़ करनी है या वो चीज़ जो करना चाहते हैं उसको अगर आप ये बोल देते हो कि ये चीज़ ख़राब है तो वो आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं समझेंगे, वो आपको अपना दुश्मन समझने लग जाते हैं। अगर बुधदेव एक्सट्रीम राइट हो जाए या एक्सट्रीम लेफ्ट हो जाए, इस चीज़ का ध्यान रखें। अगर बुधदेव स्ट्रेट फिंगर में आते हैं, जैसे ये आप देख रहे हैं या चार्ट में आप देख लें कि बुधदेव बिल्कुल स्ट्रेट आ रहे हैं, इस समय क्या होता है, ऐसे व्यक्ति का आईक्यू लेवल आम लोगों से बहुत अच्छा होता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की भी सुनते हैं, साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति अपने दिल की भी करते हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में बस बेस्ट होना चाहते हैं, चाहे वो किसी की सुनकर करें चाहे अपने दिल से करें। अगर वो व्यक्ति किसी की सुनकर भी करते हैं तो उसे चेक ज़रूर करते हैं, उसे एक बार एक्सपेरिमेंट ज़रूर करते हैं कि वो चीज़ अप्लाई हो रही है, मेरे कितने काम की है, अगर अच्छी है तो वो अडॉप्ट कर लेते हैं, अदरवाइज उसे रिजेक्ट कर देते हैं। तो बुधदेव इस समय बिल्कुल बेस्ट कंडीशन में होते हैं और ऐसे व्यक्तियों का आईक्यू लेवल बहुतों से अच्छा होता है। ऐसे व्यक्ति अगर business कर रहे हैं तो ऐसे व्यक्ति business किसी के साथ अगर करते हैं तो उन्हें फ़ायदा नहीं होगा, वो अकेला ही अपना business करना पसंद करते हैं। वो अपने business को धीरे-धीरे कर कर बढ़ोतरी करते रहेंगे, क्योंकि उनकी जो सोच होती है business करने की, business आइडियाज़ उनके मन में जो होते हैं वो बहुत ही अच्छे होते हैं, जिसके कारण उनके जो आइडियाज़ हैं उनको ये भी डर रहता है कि मेरे आइडियाज़ कहीं चोरी ना हो जाए अगर मैं अपने आइडियाज़ किसी और के सामने एक्सप्रेस करता हूँ। इसलिए वो अपने आइडियाज़ अपने दिमाग के अंदर ही रखते हैं, जिसके कारण उनकी मैक्सिमम चीज़ें, प्लानिंग, प्लॉटिंग, वो सारी चीज़ें दिमाग के अंदर ही घूमती रहती है। और ऐसे व्यक्ति अपने दिमाग का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा चतुर चालाक होते हैं, अपनी लाइफ में ये सब कुछ अचीव कर लेते हैं बुध देव के द्वारा, क्योंकि ऐसे व्यक्ति की जो सोच होती है वो बहुत अच्छी हो जाती है। अब हम बात करते हैं कि बुध की उंगली अगर सूर्यदेव पर झुकाव है मीन्स बुध की उंगली ऐसे जा रही है, या फिर आप चार्ट में देख लें कि अगर बुध की देव की उंगली सूर्य देव पर झुकाव कर लेती है तो इस समय हम कहते हैं कि ऐसा व्यक्ति अपने तरफ से ज्यादा कुछ नहीं सोचता। ऐसे व्यक्ति को जिसने जो कहा ये व्यक्ति वो करने लग गया। ऐसा व्यक्ति पार्टनरशिप में अगर काम कर रहा है तो वो ठीक कर रहा है। ऐसा व्यक्ति को हर समय किसी ना किसी चीज की जरूरत है जो इसे गाइड करता रहे कि अब तो ऐसे कर ले, अब तो वैसे कर ले। ऐसा व्यक्ति कान का कच्चा होता है, जिसने जो ऐसे व्यक्ति के दिमाग में डाल दिया वो उधर को चल पड़ा। इसलिए इस समय में आप अगर business करते हो तो वो चीज़ आपको सूट नहीं करेगी, या फिर आप business करना चाहते हो तो आप पार्टनरशिप में ही करें, और पार्टनरशिप बेस्ट रहेगी अपने फादर के साथ, क्योंकि आपके फादर आपको ठग कर नहीं जाएंगे। अगर आप किसी और के साथ करते हो तो वो आपको शायद ठग कर चले जाए। ऐसा व्यक्ति थोड़ा सा भोला होता है, आईक्यू लेवल कुछ कम होता है, पढ़ाई में भी बोले तो थोड़ा सा वीक होगा। इसी की चीज़ के रिगार्डिंग ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ स्टेज पे मार खाता है। दिल का बहुत अच्छा होता है, भोला होता है, लेकिन इसी चीज़ का लोग फ़ायदा उठाकर इसको परेशान करते हैं और ये लोगों पर बहुत जल्दी ट्रस्ट कर लेते हैं, जिसके कारण ये अपनी ज़िंदगी में मार खाते हैं। इसलिए जब भी बुध देव का झुकाव सूर्यदेव की तरफ हो तो आप किसी से राय मशवरा करते हो तो वो अपने परिवार वालों से ही करें, अपने फादर से करें, मदर से करें, ब्रदर से करें। अगर आप बाहर वालों से करते हो तो वो आपको क्या राय दे दें, गलत राय दे दें, सही राय दे दें, इस चीज़ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती है, इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखें। ऐसे व्यक्ति दूसरों की बातों में बहुत जल्दी आ जाते हैं, इसलिए उस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। अब हम बात करते हैं बुध देव के पर्वत के बारे में। अगर बुध देव का जो पर्वत है, जैसे मैंने बताया बुध देव का पर्वत इधर होता है, अगर बुध देव का पर्वत फ्लैटन है, ये आप कैसे चेक करोगे कि बुध देव का पर्वत फ्लैटन है या नॉन फ्लैटन है? आप अपना हाथ ऐसे कर लें और आप चेक करें कि आपकी जो फिंगर है उससे स्ट्रेट आपका हाथ जा रहा है कि नहीं जा रहा है। अगर आपका हाथ स्ट्रेट जा रहा है तो आपका बुध देव फ्लैटन है। अगर यहां से कर्व आता है, इधर से कर्व आता है, जैसे ये कर्व आता है, अगर ऐसे कर्व आता है आपके तो आपका बुध देव जो पर्वत है वो ठीक है। अगर नहीं आता है तो यहां से ही समझ लें कि बुध देव खराब है आपकी जन्म कुंडली में, आपको बुध देव के उपाय करने पड़ेंगे।
इसी के साथ एक महत्वपूर्ण चीज, हम बिजनेस तो करते हैं, हमारा बिजनेस अच्छा भी चल रहा है, लेकिन बिजनेस में लॉस भी हो सकते हैं। बिजनेस तो बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन जब लास्ट में फाइनेंशियल स्टेटमेंट आती है तब उसमें पता है कि हमने इतना बिजनेस करने के बावजूद भी हमारी कंपनी जो है वो लॉस में चल रही है। क्योंकि बुधदेव तो बिजनेस ही कराएंगे, सिर्फ आपको प्रॉफिट तो नहीं कराएंगे। प्रॉफिट के लिए आपको चेक करना पड़ेगा चंद्रदेव। तो चंद्रदेव का पर्वत होता है ये। तो ये पर्वत आपका जितना उभरा हुआ होगा, आपके जो ये मिडल है ये आपका चपटा होना चाहिए, ये फ्लैटन होना चाहिए, और जो चंद्रदेव का पर्वत है ये, ये आपका उभरा हुआ होना चाहिए। इसी के हिसाब से आप चेक कर सकते हो कि ये चीज जितनी ज्यादा आपका माउंटेन जितना ज्यादा फ्लफी होगा उतना हिसाब से आपका चंद्रदेव स्ट्रांग होंगे, आपको प्रॉफिट होने के चांसेस उतने बढ़ जाएंगे। अगर ये चीज फ्लैट है और इसके हिसाब से ही जितनी ये फ्लैट है उतनी ये फ्लैट है, तो आपका चंद्रदेव फ्लैटन है, चंद्र पर्वत फ्लैटन है, जिसके कारण आपको प्रॉफिट नहीं हो पाएगा। आप बिजनेस करते हो तो प्रॉफिट ही नहीं हो पाएगा, उस चीज में आप हमेशा लॉस ही करोगे। अब इसमें हमारे पास दो तरह की इनकम होती है, ये होता है नगद धन और ये होता है बैंक की मनी। अगर आपका शुक्र पर्वत स्ट्रांग है तो आप अपना पैसा बैंक में रखें, अपने पास नगद धन मत रखें। अगर आप अपने पास नगद धन रखोगे तो वो धीरे-धीरे खत्म होता जाएगा, और अगर आप अपना पैसा बैंक में रखोगे तो वो आपको फलेगा, वो इतनी जल्दी खत्म नहीं होगा, आपका बेफालतू का फिजूल का खर्च नहीं होगा। अब इसे चेक करने के दो तीन उपाय हैं, या फिर मैं बोलूं तर्क है। आप पानी की बूंदें लें चार पांच, अपने बिल्कुल सेंटर में यहां डाल दें। अगर आपका पानी गिर जाता है, एक मिनट तक आपको इंतजार करना है। अगर आपका पानी सोख लेता है तो भी आपका चंद्रदेव आपको बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं दे रहा है, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर यहां से पानी स्लिप हो जाता है, इधर से नीचे आ जाता है, या फिर एक मिनट के बाद यहां से पानी ही नहीं निकलता, एक भी ड्रॉप इसके अंदर नहीं बची है, बिल्कुल भी पानी नहीं है, बिल्कुल यहां गीला नहीं होना चाहिए, ड्रॉप होनी चाहिए। गीला तो क्योंकि यहां पानी गिरा है तो गीला तो ये चीज होगी, लेकिन अगर ड्रॉप बची है, एक मिनट बाद में यहाँ ड्रॉप बची है, तो आप ये समझ लें आपका चंद्र जो है वो बिल्कुल ठीक है।
ये एक उपाय के तौर पे आप करके देखें, इससे आपको समझ आएगा कि आपके हाथ में धन कितना रुकता है, आपके चंद्रदेव कितने शुभ हैं, इससे आपको ये पता चल जाएगा। एक और चीज है कि आपको चेक करना है कि मेरा चंद्रदेव ज्यादा अच्छे हैं कि शुक्रदेव ज्यादा अच्छे हैं, मुझे पैसा बैंक में रख के ज्यादा अच्छा फल देगा या फिर घर में रख के ज्यादा अच्छा फल देगा। तो आप अपना हाथ बिल्कुल स्ट्रेट अपनी आंख के सामने ले आएं और चेक करें कि शुक्रदेव का पर्वत ज्यादा मोटा है या फिर चंद्रदेव का पर्वत ज्यादा। अगर आपको लगता है कि शुक्रदेव मेरे ज्यादा फ्लफी हैं चंद्रदेव से, तो आपका बैंक में पैसा रखकर आपको फायदा है। और अगर चंद्रदेव का पर्वत ज्यादा उभरा हुआ है तो आपको घर में पैसा रख के फायदा है। आप अपने पास नगद धन भी रखते हो तो भी आपको फायदा ही रहेगा, आपको कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि business में आमतौर पर आपको बहुत सारी मनी नगद धन में चाहिए होती है, बहुत सारी चीज़ें बैंक के थ्रू काम आप नहीं कर सकते। इसलिए बुध के साथ चंद्रदेव को जरूर चेक कर लें। business बहुत अच्छा है लेकिन लॉस कर रहे हो तो चंद्रदेव की कमी है, खराबी है वो, इसलिए आपको चेक करना पड़ेगा कि चंद्र पर्वत भी आपका ठीक है कि नहीं है। बुधदेव को चेक कर लो सबसे पहले, बुधदेव अच्छे हैं कि खराब है। बुधदेव अच्छे हैं, उसके बाद ये चेक करो कि अब आपके चंद्रदेव कैसे आ रहे हैं। चंद्रदेव भी अच्छे हैं, बुधदेव भी अच्छे हैं, तो आप business में प्रॉफिट कर दोगे। और आपका आईक्यू लेवल भी बहुत अच्छा है, जो कि मैंने सारी चीज़ें आपको बताई। ऐसे ही और वीडियोस palmistry पे लेकर हम आते रहेंगे। आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।